फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल पे मिस्टर FU-TECH। तो आज का नया टॉपिक है schottky Diodes। तो पिछली बार हमने पढ़ा था पीएन जंक्शन डायोड्स, जो कि एक बेसिक टाइप है डायोड्स का। तो आज हम उनका सेकंड इम्पॉर्टेंट टाइप जो कि होता है schottky Diodes, उन्हें पढ़ने वाले हैं, उनका मैकेनिज़्म और कुछ एग्जांपल्स, ठीक है, और उनका प्रैक्टिकल नॉलेज और कुछ थ्योरी और मैकेनिज्म से रिलेटेड चीज़ें। तो चलिए शुरू करते हैं। Next slide normal Schottky diode के बारे में है। तो यहाँ पे दो डायोड दिख रहे हैं हम लोग को, एक तो नॉर्मल जो पीएन जंक्शन डायोड जैसा दिखता है वैसा है ये वाला, ठीक है, और दूसरा ये एस एस वन फोर है। ये actually four layer P C Bs वगैरह में यूज़ होता है, जहाँ पे जो पिन है वो होल्स, जो पिन होल्स होते हैं वहाँ पे मेटल वाले जिनमें मेटल कोटिंग होती है उनमें नहीं जाते हैं, बल्कि एक पूरा अलग से उनका मैकेनिज्म होता है कैसे P C four layer P C B, two layer और सिंगल लेयर पी सी बी काम करते हैं, उनके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। और फिलहाल के लिए ये फोर लेयर्ड पी सी बी में इस्तेमाल होती है और ये टू और वन लेयर्ड पी सी बी में काम होता है इसका, और कभी कभार फोर लेयर्ड में भी हो जाता है, ठीक है। तो ये दो टाइप के schottky Diodes हैं जिनके प्रैक्टिकल नॉलेज के हिसाब से ये क्या हो गया, ये क्या हो गया आपका, ये नेगेटिव साइड हो गया, ठीक है, और ये क्या हो गया आपका, पॉजिटिव साइड हो गया, ठीक है। और पॉजिटिव क्या हो गया आपका, एनोड हो गया, क्या नेगेटिव आपका कैथोड हो गया। Same in S S one four, पर इसमें क्या होता है, ये साइड जो होता है ये क्या होता है आपका, ये नेगेटिव होता है, ठीक है। जहाँ पे ये लाइन बनी है, ये देख रहे हैं आप, लाइन बनी है यहाँ पे, तो ये ये क्या होता है, ये साइड नेगेटिव हो गया और उसका ऑपोजिट साइड क्या हो गया आपका, ऑपोजिट साइड आपका पॉजिटिव हो गया, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे एक schottky डायोड का एक पूरा अंदर से डायग्राम दिया गया है, उसका सिंबल, स्कीमेटिक सिंबल दिया गया है। तो और ये बायसिंग वोल्टेज मतलब ये फॉरवर्ड बायसिस में है। तो ये जंक्शन और तो चलिए इसके बारे में देखते हैं कि कैसे क्या होता है इसमें, मैकेनिज्म इसका क्या है। तो यहाँ पे अगर आप ये गौर से देखें तो ये एक schottky डायोड है, ठीक है, और ये उसका सिंबल है जो हम लोग सर्किट्स वगैरह में यूज़ करते हैं, जो कॉपी वगैरह में लिखते हैं जैसे, तो वो सर्किट है। तो schottky डायोड का सिंबल कुछ ऐसा होता है, schottky डायोड का सिंबल कुछ ऐसा होता है ये, ठीक है। ये schottky डायोड का सिंबल होता है, जिसमें ये वाला साइड क्या होता है, ये एक मेटल होता है, और ये वाला साइड क्या होता है, ये एक पी एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है। एन टाइप सेमीकंडक्टर वाला साइड तो नेगेटिव हो गया और ये वाला पॉजिटिव हो गया, ठीक है। अब चलिए देखते हैं कि कैसे इसमें क्या होता है और ये क्यों बेहतर है हमारे normal P N junction diode से, क्या इसमें डिफरेंस है उन दोनों के बीच में। तो चलिए आज देखते हैं।
तो यहाँ पे देखिए कि जैसे हमने देखा था पीएन जंक्शन डायोड में एक साइड क्या होता है कि यहाँ पे P P semi type semiconductor होता है, यहाँ पे एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है। पर यहाँ पे क्या है, हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पे एक मेटल है और यहाँ पे एक एन टाइप सेमीकंडक्टर है, जिनके बीच में एक जंक्शन है, ठीक है, जो जंक्शन फॉर्म करता है उनके बीच में। तो यहाँ पे मेटल जो होता है वो दो तीन टाइप के हो सकते हैं, जैसे क्रोमियम हो सकता है, टंगस्टन हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे जो क्या होता है, जो एन टाइप सिलिकॉन होता है, इनमें काफ़ी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिनकी वजह से यहाँ पे ये एक तरीके के मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स बन जाते हैं, ठीक है, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स। अब होता क्या है, जब आप इनके बीच में कोई voltage, particular voltage V one इनमें, इनके सर्किट के बीच में डालते हैं तो क्या होता है, ये फॉरवर्ड बाइसिस की बात हो रही है, फॉरवर्ड बाइसिस की, ठीक है। तो फॉरवर्ड बाइसिस की जब हम बात करते हैं तो जब ये जाता है तो फॉरवर्ड बाइसिस में क्या होता है कि जैसे पीएन जंक्शन डायोड की तरह ही ये काम करता है, इसमें क्या होता है, डिप्लीशन लेयर इसकी पतली होती जाती है, ठीक है, या फिर साइज साइज उसका सेम ही रहता है, स्मॉल होता है, ठीक है, जंक्शन। तो जंक्शन फॉर्म कैसे करता है, होता क्या है कि सबसे पास वाले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर होने की वजह से इस साइड मूव कर जाते हैं, ठीक है, चार्ज आने पे, कोई वोल्टेज प्रोवाइड करने पे। तो जब वो इधर आ जाते हैं तो यहाँ पे उनकी एक लेयर बन जाती है, ठीक है, मान लीजिए दो इलेक्ट्रॉन की लेयर बन गई, ठीक है, और इनके बीच में यहाँ पे होल्स हो जाते हैं, दो होल्स, ठीक है। जब होल्स हो जाते हैं तो क्या होता है कि ये आप एक, आपका एक टाइप का डिप्लीशन लेयर बन जाती है, ठीक है। यहाँ पे एक साइड इलेक्ट्रॉन हो गए और एक साइड ये होल्स हो गए, तो ये आपकी एक डिप्लीशन लेयर बन जाती है, ठीक है। ये आपकी क्या हो गई, depletion layer, DL, depletion layer. अब होता क्या है जब हम फॉरवर्ड बाइसिस में इससे काम करते हैं, ये कैसे क्या होता है, तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड में इसके बारे में पढ़ते हैं। फिलहाल के लिए हम आपको बताते हैं कि इसका जो सिमेटिक सिंबल होता है, इन द सेंस मतलब ये जो आपका यहाँ पे दिया हुआ है स्कीमेटिक सिंबल, तो इसमें हमने बता ही दिया कि ये पी टाइप होता है और ये सॉरी ये मेटल होता है और ये एक एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है। और ये पॉजिटिव साइड होता है, ये नेगेटिव होता है। नेगेटिव इन द सेंस ये दोनों आ, ये एनोड होता है और ये कैथोड होता है, ठीक है, और ये इसका सिंबल है, ठीक है। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। जो schottky डायोड है वो एक फॉरवर्ड बायस सर्किट में लगा हुआ है, जहाँ पे जो मेटल है वो हमारे पॉजिटिव टर्मिनल बैटरी से जुड़ा हुआ है और वो एन टाइप जो सेमीकंडक्टर है वो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे कंफ्यूजन होती है कि अगर आप किसी चीज़ को गौर से देखें तो आपको समझ में आएगा कि हम जैसा बताते हैं कि यहाँ पे फ्लो इलेक्ट्रॉन का इस तरफ होता है, तो अगर आप इसको डीप में जा कर के देखें तो अगर आप इसको सर्किट में अगर कोई डायोड को लगाते हैं तो हमेशा ऐसा होता है कि करंट इस डायरेक्शन में फ़्लो करता है, ठीक है, पर इलेक्ट्रॉन और करंट का फ़्लो हमेशा ऑपोजिट होता है। जैसे मान लीजिए कि अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ़्लो कर रहा है, ठीक है, तो करंट हमेशा उसके ऑपोजिट फ़्लो करेगा। तो अगर उस हिसाब से देखें तो प्रैक्टिकली बिल्कुल सही है ये कि अगर मान लीजिए कि कोई सर्किट में इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ़्लो करके गेटवे खुल रहा है, इसका मतलब करंट अगर इस डायरेक्शन में जा रहा है तो वो उसे पास करने देगा, वरना फिर अगर वो इस डायरेक्शन में जाने लगा, करंट अगर इस डायरेक्शन में आने लगा और इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में आने लगा तो ये फ़्लो नहीं करेगा, ठीक है। आपको थोड़ा सा ये कंफ्यूजिंग लगेगा पर असली में ऐसा ही होता है। तो चलिए आज schottky डायोड पे देखा जाए कैसे ये काम करता है। तो असली में होता क्या है कि फिर से नेगेटिव टर्मिनल से बैटरी से कोई इलेक्ट्रॉन एंटर करते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे पहले से ही डिप्लीशन लेयर जो है बन चुकी है, अगर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे डिप्लीशन लेयर पहले से बन चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स थे वो अब वहाँ पे पहुँच चुके हैं, ठीक है। तो ये मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हीट भी कैरी करते हैं अपने साथ, इसीलिए schottky डायोड को एक तरीके का हीट कैरियर डायोड भी कहते हैं, ठीक है। तो अब होता क्या है, जब इलेक्ट्रॉन इधर से इधर जाते हैं तो हाँ, जब इलेक्ट्रॉन इधर से इधर जाते हैं तो फिर होता क्या है कि यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स को वो रिपेल करते हैं, जिनकी वजह से ये यहाँ चले जाते हैं, ठीक है, इस तरफ चले जाते हैं। जब इस तरफ जाते हैं तो यहाँ पे जो डिप्लीशन लेयर के सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, जैसे ये सब हैं, इनको ये रिपेल करते हैं, जिनकी वजह से ये अपनी डिप्लीशन लेयर से बाहर निकल आते हैं और ये मेटल के ज़रिए बाहर फ्लो कर जाते हैं, ठीक है। जैसा नॉर्मल पीएन जंक्शन डायोड में है, उसका mechanism एकदम वैसा ही है, बस यहाँ पे पी टाइप की जगह एक मेटल लगा दिया गया है, ठीक है। अब, अब क्या होता है कि जैसे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का फ्लो इस डायरेक्शन में हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पे गेटवे खुल रहा है, पर गेटवे खुल रहा है, पर अगर आप इसको प्रैक्टिकल यूज़ में लगा के देखें एक schottky डायोड को, ऐसे प्रैक्टिकली लगा के देखें तो करंट इस डायरेक्शन में फ़्लो करेगा और इलेक्ट्रॉन आपका इस डायरेक्शन में फ़्लो करेगा, ठीक है। तो इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, दोनों प्रैक्टिकल और थ्योरी के बीच का मामला है, तो इसमें कोई कंफ्यूज होने बात नहीं है। यह ऑब्वियसली होता है इलेक्ट्रोलिटिक और नॉर्मल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स में ये अलग अलग होता है। डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन हमेशा आपके इलेक्ट्रो डायरेक्शन ऑफ करंट के हमेशा ऑपोजिट होता है, ठीक है। तो इससे कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि जब इसको आप रिव्यू करेंगे, वीडियो को दोबारा देखेंगे तो आपको लगेगा कि नहीं, एक जगह ये पॉइंट ऑफ चीज़ गलत है, पर मैं ये बताना भूल गया था। पर असली में ऐसा ही होता है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है उसका जो डायरेक्शन होता है वो हमेशा ऑपोजिट होता है, ठीक है? तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, जिसमें रिवर्स बायसिस है। रिवर्स बायस का सर्किट है Schottky डायोड के साथ। तो यहाँ पे इस जगह पे इलेक्ट्रॉन जो है आपका, वो आपका इस डायरेक्शन में फ़्लो करेगा, ठीक है, बैटरी सेल से। तो जब वो ऊपर जाएगा तो क्या होगा कि यहाँ पे मेटल में देखेगा कि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं पहले से ही, क्योंकि मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होने की वजह से डिप्लीशन लेयर जब वो पतली थी तो पहले से ही इस साइड आ गए थे, क्योंकि वो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स थे। और इस साइड भी वो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स बन चुके हैं। अब इलेक्ट्रॉन जो होंगे तो आप जितनी भी पावर दे दीजिए इस टाइप का, इस एन टाइप की आने की तरफ कोशिश करेंगे, पर असली में ऐसा हो नहीं पाएगा, क्योंकि यहाँ पे बीच में तब तक जो सारे होल्स जो इलेक्ट्रॉन्स ने डिस्प्लेस किए थे वो सारे होल्स जो हैं यहाँ पे डिप्लीशन लेयर में डिप्लीट हो जाएंगे, मतलब यहाँ पे डिपॉजिट हो जाएंगे, जिनकी वजह से ये बहुत मोटी लेयर बन जाती है पॉजिटिव आयंस की या फिर होल्स की। तो इन्हें इन्हें बेंड अप करना में बहुत ज़्यादा एनर्जी लगती है, और अगर लगती भी तो सिर्फ एक या दो इलेक्ट्रॉन इधर से उधर पास कर पाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ऐसा होता नहीं है। तो क्या होता है कि ये जो पॉजिटिव आयंस हैं ये एक तरीके के ब्लॉकेज बन जाते हैं इन इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ से यहाँ फ्लो करने के लिए, ठीक है। ये होल्स जो होते हैं, ये पॉजिटिव आयंस जो होते हैं, ये एक टाइप का ब्लॉकेज बन जाते हैं इन इलेक्ट्रॉन्स के लिए, इन आयंस के लिए यहाँ से यहाँ जाने के लिए डिप्लीशन लेयर से। तो क्योंकि यहाँ पे भी रिपल्सिव चीज़ें हो गई, यहाँ पे भी निगेटिव है, यहाँ पे भी निगेटिव चार्ज है, यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन का निगेटिव ही चार्ज है, तो दोनों एक दूसरे को पहली बात तो रिपेल कर लेंगे, और अगर इन लोग को इस साइड जाना भी होगा तो इस लेयर को उनको डिप्लीट करना पड़ेगा। तो ये बहुत ही मुश्किल होता है। बहुत भी हाई पावर देने के बाद भी, हाई पावर देने के बाद भी सिर्फ एक या दो इलेक्ट्रॉन ही पहुंच पाते हैं, ज़्यादा नहीं पहुंच पाते हैं, और वो भी कभी कभार बहुत हाई पावर देने के बाद, वरना तो डायोड ख़राब हो जाता है। तो ये रिवर्स बायस की कंडीशन थी जिसमें आप देख सकते हैं इसका डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, जिसमें कि हम पी मेटल को नेगेटिव दे रहे हैं और इसको पॉजिटिव दे रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो इस डायरेक्शन में ज़रूर है, पर वो इधर फ्लो कर ही नहीं पाएगा, और करंट का डायरेक्शन इस फ्लो में है, तो यहाँ पे इनफाइनाइट रेजिस्टेंस हो गया, तो दोनों केस से कभी इलेक्ट्रॉन, कोई करंट ना तो इलेक्ट्रॉन फ्लो कर पाएगा, ठीक है। तो ये हो गई नॉर्मल सी बात। अब इसमें क्या है कि आ, ये जो डिप्लीशन लेयर, ये सब फॉर्मेशन, ये आपने जान लिया कि कैसे होता है। अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं कि असली में सर्किट में वो कैसे काम करता है। में यहाँ पे Schottky डायोड एक सर्किट में लगा हुआ है जहाँ पे 1.7 वोल्ट का एक लोड है। तो यहाँ पे एक और चीज़ होती है कि पीएन जंक्शन डायोड और आ, मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि Schottky डायोड और पीएन जंक्शन डायोड में डिफरेंस क्या होता है। तो बेसिकली उनमें एक डिफरेंस होता है कि वो वोल्टेज जैसे हमने बताया था पिछले वीडियो में कि वो जो पीएन जंक्शन डायोड्स होते हैं वो 1.7 volt 0.7 volt 0.7 volt heat के तौर पे निकाल देते हैं, ठीक है, उन्हें निकाल देते हैं। तो क्या होता है कि जब भी आप कोई उन पे भारी हैवी वोल्ट देते हैं तो वो ज़्यादातर ज़्यादातर जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो सबको हीट में निकाल देता है, जिसकी वजह से डायोड के ख़राब होने की चांसेस जो है बढ़ जाती है। पर Schottky डायोड में आउटरो जो वोल्टेज है जितना वो हीट में प्रोड्यूस करता है वो बहुत ही कम होता है और इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी इससे सेव होती है, आपका करंट आपका लॉस नहीं होता है और ज़्यादा हीट भी नहीं निकलती है, जिसकी वजह से जो आपका ये डायोड है वो ख़राब होने की चांसेस कम होती हैं। तो इस वजह से Schottky डायोड जो होता है वो हाई पावर डिवाइसेस में, जैसे जहाँ पे आपको 50 एम्पियर से ज़्यादा में यूज़ करना है वहाँ पे काम आता है, ठीक है। वहाँ पे हम पीएन जंक्शन यूज़ नहीं करते हैं यूजुअली, ठीक है, वहाँ पे हम लोग Schottky डायोड का प्रयोग ज़्यादा करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये 0.3 वोल्ट एक तरीके से हीट के फॉर्म में डिसिपेट कर रहा है, तो यहाँ पे एक तरीके का ये रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, पर इसको हम रेजिस्टेंस मानते नहीं हैं कभी। तो यहाँ पे देखिए करंट करंट इस डायरेक्शन में फ़्लो कर रहा है और करंट इस डायरेक्शन में फ़्लो कर रहा है। तो हमने जैसे पढ़ा था कि फॉरवर्ड बायस में करंट इस डायरेक्शन में फ़्लो करता है और इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन और उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में फ़्लो करता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन एक्चुअली यहाँ से आ रहे हैं, ठीक है, और वो Schottky डायोड के इस तरफ में टर्मिनल से पास हो जाएंगे और करंट भी इनफाइनाइट रेजिस्टेंस नहीं होने की वजह से मेटल्स के ज़रिए वो पास कर जाएगा, ठीक है। सर्किट में सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और लोड जो है आपका वो स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक नॉर्मल सर्किट था Schottky डायोड के साथ। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अभी नेक्स्ट वीडियो हम लोग का आएगा वो जीनर डायोड पे होगा, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा।